प्रियंका गांधी ने 125 टिकट UTTAR PRADESH में विधानसभा सीटों के प्रत्याशियों के लिए घोषित किए, जिनमें से 40 फीसदी महिलाएं हैं, यानी उनकी संख्या 50 है। उनमें से एक फिल्म अभिनेत्री भी हैं, मेरठ की ArchanaGautam। वो उस सीट से इस बार प्रत्याशी हैं जिसको महाभारत कालीन हस्तिनापुर कहा जाता है। मेरे साथ ArchanaGautam हैं और ख़ास बात यह है कि उन्होंने बॉलीवुड से लेकर जो तमिल और तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री है वहाँ पर अपना सिक्का जमाए रखा है। मैम, आपको अभी टिकट घोषित हुए दो दिन ही हुए हैं। मैं सीधे आपके प्रोफेशन से कनेक्ट होता हूँ, लेकिन हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पर आपको ज़बरदस्त तरीके से ट्रोल किया जा रहा है। आपको आपको नहीं लगता कि कहीं ऐसा तो नहीं कि गलत दिशा में आपका कैरियर मुड़ गया हो?
देखिए, मैं डरती नहीं हूँ और ये सब चीज़ें तो होती रहेंगी, कहते हैं लोग हैं बात तो बनाएंगे ही। और दूसरी चीज़ कि देखिए, मैंने किसी का कत्ल नहीं किया या मैंने किसी का खून नहीं किया। मैं एक ऐसे परिवार की लड़की हूँ, मैं एक गरीब परिवार की लड़की हूँ जो कि यहाँ तक पहुँची है, तो मैं अपने दम पे पहुँची हूँ। तो आ, मुझे ऐसा लगता है कि वो मेरा प्रोफेशनल लाइफ था, मेरी एक्टिंग लाइफ थी, और जिसमें से मैंने इंडिया का नेतृत्व किया था, यानी मैं मलेशिया गई थी इंडिया को रिप्रेजेंट करने, तो मैंने भारत का नाम करना चाहा, ठीक है। तो उसमें आपने देखा होगा हरनाज संधू जी ने भी बिकनी पहनी है, प्रियंका चोपड़ा जी ने भी बिकनी पहनी है, और जितनी भी मिस इंडिया मिस वर्ल्ड बनी है सब बिकनी पहनते हैं, क्योंकि वो एक इंटरनेशनल पोशाक है, तो आप उनके पोशाक पे कोई टिप्पणी नहीं कर सकते। तो वो ही मैंने अपना काम किया और आज मैंने जब राजनीति ज्वाइन कर ली है तो मैं आज अपना काम कर रही हूँ, मैं लोगों की सेवा करना चाहती हूँ, मैं लड़कियों को सशक्तिकरण बनाने के लिए उनकी इंस्पायर बनना चाहती हूँ। तो मैं अपनी प्रियंका दीदी के मार्गदर्शन पे चल रही हूँ, क्योंकि उन्होंने जब मुझे भेजा था तो वो एक स्ट्रांग बना के मुझे यहाँ पे भेजा है।
अच्छा, ये बताइए कि आप पॉलिटिक्स भी ज्वाइन कर ली, आप पॉलिटिक्स में आ भी गई, टिकट भी मिल गया, आप बहुत लकी हैं, अमूमन ऐसा होता नहीं है। लेकिन आज स्थिति यह है कि पूरा UTTAR PRADESH ज़बरदस्त तरीके से, खास करके ये चुनाव जात बरादरी में बटा हुआ है और आप देख रही हैं पिछले कई दिनों से सरगर्मियां चल रही हैं। ऐसे में आप अपनी सीट कैसे बचा पाएंगे?
देखिए, मैंने, मैं जैसे कि आपको पता था मैं राजनीति से ताल्लुक़ नहीं रखती हूँ, बट जब मैंने राजनीति ज्वाइन की, यानी 26 नवंबर को मैंने राजनीति ज्वाइन की, तो यहाँ पे आके मैंने देखा यहाँ पे ना धर्म की राजनीति बहुत होती है कि धर्म की राजनीति पे ही लोग करते हैं। तो मैं तो बस यही बोलना चाहती हूँ कि ये हमारा भारत है और बाबा साहब ने एक बात बोली थी कि ये भारत निरपेक्ष, धर्म निरपेक्ष भारत है, तो इसको जाति धर्म में ना तोला जाए। तो मैं यही चाहती हूँ कि आप अगर राजनीति कर रहे हैं तो आप अपने ऊपर राजनीति करें या लोगों, लोगों के ऊपर या धर्म पे राजनीति करने की मुझे नहीं लगता ज़रूरत है।
लेकिन लेकिन ऐसी स्थिति में जो सफलता के जो मौके हैं वो बहुत कम रह जाते हैं।
ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप लोगों के मुद्दे पे या लोगों की प्रॉब्लम्स, जैसे अभी अगर हम मैं बात करूँ अपने हस्तिनापुर की, वहाँ पे मतलब हस्तिनापुर एक ऐसी नगरी है जो कि आज टूर, टूरिस्ट प्लेस बनना चाहिए, बट नहीं है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो यातायात के साधन है वो तो बिल्कुल ज़ीरो परसेंट है। आप अगर मुंबई के रहने वाले हैं, आपको हस्तिनापुर घूमना है तो आप आ ही नहीं सकते, क्योंकि वहाँ पे रेलवे स्टेशन नहीं है, वहाँ पे एयरपोर्ट नहीं है, वहाँ पे यहाँ तक कि बस स्टैंड भी नहीं है, तो आप कैसे आएंगे? तो मैं बस यही बोलना चाहती हूँ कि आप पहले यातायात के साधनों को बढ़ाएं, अपने आप ही रोजगार मिलेगा, अपने आप ही देश का विकास होगा। यहाँ तक कि हमारे जो हस्तिनापुर में रोजगार की बहुत कमी है और वहाँ पे ऐसा ही रोजगार भी हो सकता है, क्योंकि वहाँ पे इतनी सारी चीज़ें, इतने प्राचीन मंदिर हैं, तो अगर वो चीज़ एक्टिविटी हो जाए उसकी, तो रोजगार तो ऑटोमेटिक ही बन जाएगा।
हम्म। ये बताइए कि आपने पॉलिटिकल कैरियर शुरू करने के लिए एक अच्छा खासा कैरियर आपने उधर तिलांजलि दी है, उसको हाशिए पर रखा है, लेकिन आपने ऐसी पार्टी चुनी है जो पिछले कई सालों से हाशिए पर पड़ी है UTTAR PRADEsh में। आपको नहीं लगता कि इससे बेहतर विकल्प कुछ और हो सकता था?
देखिए, लोगों को बदलाव चाहिए। अब हम, अगर हम बात करें बहुत पहले की, तो तब भी दूसरी पार्टी भी नहीं आ रही थी, तब बोला जा रहा था कि आपकी पार्टी नहीं है या ऐसा है। और रही बात मेरी पार्टी की, मैं अगर बात करती हूँ, कांग्रेस पार्टी स्टार्टिंग से ही थी और आगे भी रहेगी, क्योंकि जो फ्यूचर है वो कांग्रेस का है, तो उसे कोई नहीं टुकला सकता। जी।
आप कह रही हैं फ्यूचर कांग्रेस में है, लेकिन नगमा जैसी फिल्म अभिनेत्री मेरठ से ही खाली हाथ गई हैं।
जी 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 वो देखिए, नगमा जी के बारे में मैं कुछ बात नहीं करती कि क्योंकि जिस चीज़ को मैं जानती नहीं हूँ उस चीज़ पे बात करना मेरे लिए मुझे लगता है कि ठीक नहीं है।
अभी आपको क्या लगता है कि कितनी अपॉर्चुनिटी है ये चुनाव जीतने की, कितनी बड़ी चुनौती है आपके सामने?
देखिए, जैसे कि आप, आपको पता है कि हस्तिनापुर से अभी तक कोई लड़की विजेता नहीं हुई है और कहा जाता है इस पावन नगरी को कि इस पर द्रौपदी का श्राप है कि यहाँ से कोई लड़की आ, सफल नहीं होगी। तो मैं चाहती हूँ कि ये मौका बहुत अच्छा है कि मैं इस श्राप से मुक्ति दिला पाऊँ और मैं विजय कर पाऊँ, क्योंकि आज तक इस धरती पे कोई भी महिला विजय प्राप्त नहीं किया है। मैं चाहती हूँ कि मैं जीत के महिलाओं को, यहाँ की हस्तिनापुर की महिलाओं को मैं आगे बढ़ाना चाहती हूँ, उनके लिए इंस्पायर बनना चाहती हूँ। जी।
एक मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है कि कांग्रेस पार्टी में बहुत सारे लोग लंबे समय से स्ट्रगल करते हैं, कार्यकर्ता बनते हैं, उसके बाद फिर वो दरी उठाते हैं, धरना प्रदर्शन करते हैं। आप दो महीने पहले आई, आपने ज्वाइनिंग की और उसके बाद दो महीने में ही आपको टिकट मिल गई। मैंने आपको लास्ट टाइम देखा था मुरादाबाद की रैली में, पहली बार आपको वहीं सुना था। आप नहीं लगते, आपको नहीं लगता कि आपने कहीं ना कहीं हक तलफी की है जो आम कार्यकर्ता है कांग्रेस पार्टी का, जो और बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट थे जो चाहते थे कि हस्तिनापुर से उनको भी टिकट मिले?
हाँ, देखिए, मैंने उन सभी कार्यकर्ता से माफ़ी मांगी है इस चीज़ के लिए। मैं बहुत ज़्यादा दुखी भी हूँ कि मैंने मतलब लाइक एकदम से मैं आई हूँ और मैंने टिकट का दरख्वास्त किया और मुझे टिकट मिला। बट कहते हैं कि जब हाई कमांड का ऑर्डर होता है या वो चाहते हैं तो देखिए मैं भी बातें ठुकरा नहीं सकती। और दूसरी चीज़ मैं मानती हूँ क्योंकि वो सभी मेरे भाई हैं, मैं जीत प्राप्ति करूँगी या जीत लूँगी तो वो सब लोग मुझे माफ़ कर देंगे और बस मैं आगे बढ़ना चाहती हूँ, यही बात है। क्योंकि प्रियंका दीदी ने बोला था लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, जो उनका स्लोगन है बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। और मैं चाहती हूँ कि मैं प्रियंका दीदी के मार्गदर्शन पे चलूँ और वो चाहती हैं कि जो देश की महिलाएं हैं उनको आगे लाना चाहती है, उनको सशक्तिकरण बनाना चाहती हैं, तो मैं बस वही काम कर रही हूँ। जी।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो ये ArchanaGautam हस्तिनापुर से, वो हस्तिनापुर जो महाभारत कालीन शहर के नाम से जाना जाता है, लेकिन आजकल उस हस्तिनापुर में तरक्की कहीं रुक सी गई है। वहाँ से प्रत्याशी हैं कांग्रेस पार्टी की। नतीजे विधानसभा चुनाव के बाद आएंगे, मतदान के बाद आएंगे 10 मार्च को, लेकिन जो हौसला है वो प्रियंका गांधी ने जिस तरीके से आवाज़ दी है वो हौसला ArchanaGautam का बना हुआ है। कैमरा सहयोगी सानू के साथ मैं नरेंद्र, BHARat SAMACHar, मेरठ।